Hello and welcome back to Abhyuday classes UP. आज की इस वीडियो में हम अगेन अपना फिजिकल साइंस का लेसन प्लान, जिसका टॉपिक है तत्व एवं यौगिक, इस पर चर्चा करने वाले हैं। जैसा कि अपने पिछले वीडियो में हमने सूक्ष्मदर्शी एवं दूरदर्शी टॉपिक का लेसन प्लान डिस्कस किया था और कहा था कि नेक्स्ट वीडियो में हम तत्व एवं यौगिक टॉपिक का लेसन प्लान हमें कैसे बनाना है, कैसे लिखना है, इस पर चर्चा करेंगे। तो चलिए देखते हैं, ये हमारा पाठ्य योजना संख्या छब्बीसवें नंबर का। तो ऑलरेडी हमने 25 ही नहीं, सिर्फ बहुत ही जैसे फिजिकल साइंस हो या बायोलॉजिकल साइंस, हर एक टॉपिक का हमने लेसन प्लान कवर किया हुआ है। आपको चैनल पर हर एक टॉपिक का वीडियो मिल जाएगा। अगर आपको उसकी आवश्यकता होती है तो प्लीज़ एक बार से आप चैनल पर चेक कर सकते हैं, आपको अवश्य ही मिल जाएगा। और मैं प्लेलिस्ट भी तैयार है, आप चाहें तो वहाँ से भी देख सकते हैं, मैं लिंक भी दे दूँगी, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं ये हमारा पाठ्य योजना तत्व एवं यौगिक। आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ Abhyuday Classes UP को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो आपको पसंद आएगी, आपके लिए हेल्पफुल लगेगी तो प्लीज़ लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। ओके, चलिए देखते हैं। छात्राध्यापिका या छात्राध्यापक का नाम लिखने के बाद विद्यालय का नाम, दिनांक, कक्षा, विषय, कालांश, समयावधि, ये सारी चीज़ें लिखने के बाद हम अपना प्रकरण लिखते हैं। सीधा प्रकरण पर आते हैं। हमारा प्रकरण हमें पता है क्या है, तत्व एवं यौगिक। इसके बाद हम सामान्य उद्देश्य में पूर्ववत लिख के आगे बढ़ेंगे विशिष्ट उद्देश्य पर। विशिष्ट उद्देश्य में पहला लिखते हैं ज्ञानात्मक उद्देश्य। तो ज्ञानात्मक उद्देश्य में लिखेंगे कि छात्र तत्व, तत्व एवं यौगिकों का प्रत्यास्मरण कर सकेंगे। ओके, उसके बाद बोधात्मक में लिखते हैं कि छात्र तत्व एवं यौगिकों की व्याख्या कर सकेंगे। फिर प्रयोगात्मक या क्रियात्मक उद्देश्य भी इसे हम लिखते हैं। इसमें लिखेंगे छात्र यौगिकों के गुण, उनके अवयव तत्वों से भिन्न के कारण को समझ सकेंगे। ये हो गया हमारा बोधात्मक उद्देश्य। बोधात्मक के बाद विशिष्ट उद्देश्य, सॉरी विशिष्ट उद्देश्य के बाद हम सहायक सामग्री पर आते हैं। सहायक सामग्री जो भी चीज़ें हम टीचिंग के दौरान यूज़ करते हैं वही सारी चीज़ें लिखते हैं, जैसे चित्र, चार्ट पेपर इत्यादि। सहायक सामग्री हो गया। उसके बाद शिक्षण विधियाँ लिखेंगे, प्रश्नोत्तर विधि, व्याख्यान विधि और प्रदर्शन विधि। शिक्षण विधियाँ के बाद आते हैं हम आगे बढ़ेंगे अपने पूर्व ज्ञान पर। पूर्व ज्ञान में लिखते हैं छात्र तत्व एवं यौगिकों के विषय में सामान्य जानकारी रखते हैं। ओके, ये हो गया पूर्व ज्ञान। आगे बढ़ेंगे प्रस्तावना के प्रश्न की ओर। प्रस्तावना का प्रश्न लिखेंगे जिसमें पहला क्वेश्चन है, बच्चों को आप कील दिखाते हुए पूछेंगे यदि हम इस लोहे की कील को पीस दे तो क्या होगा। छात्र बताएंगे कि लोहे का चूर्ण बन जाएगा या बारीक कणों में बदल जाएगा। तो ये चीज़ें आप छात्र छात्रा कथन वाले बॉक्स में लिखेंगे। उसके बाद दूसरा प्रश्न लिखते हैं कि बारीक, क्या इस चूर्ण या बारीक कणों में कोई भिन्नता है होगी? तो छात्र छात्रा कथन में लिखेंगे नहीं, कोई भिन्नता नहीं होगी। ठीक, इसके बाद तीसरा प्रश्न करेंगे, इनमें कोई भी भिन्नता न होने का क्या कारण है। फिर छात्र छात्रा कथन में लिखेंगे क्योंकि दोनों ही लोहे के बने हैं।
उसके बाद चौथा क्वेश्चन है, लोहा क्या है? तो छात्र छात्रा कथन में लिखेंगे कि लोहा एक प्रकार का तत्व है। ये हो गया हमारा चार क्वेश्चन। अब आएंगे हम समस्यात्मक प्रश्न पर। हमारे समस्यात्मक प्रश्न लिखेंगे कि तत्व के बारे में आप क्या जानते हैं। छात्र यहाँ पे मौन हो जाएंगे और समस्यात्मक प्रश्न आप लिख देंगे। इसके बाद उद्देश्य कथन लिखेंगे, जिसमें लिखेंगे बच्चों आज हम लोग विज्ञान विषय के अंतर्गत तत्व एवं उसके यौगिक के बारे में विस्तृत अध्ययन करेंगे। ठीक है, ये हो गया उद्देश्य कथन हमारा। आगे बढ़ेंगे प्रस्तुतिकरण पर। प्रस्तुतिकरण में शिक्षण बिंदु, छात्र अध्यापिका अगर आप हैं तो छात्राध्यापिका कथन, अगर आप छात्राध्यापक हैं तो छात्राध्यापक कथन, फिर छात्र छात्रा कथन और श्यामपट्ट कार्य का भी साथ, साथ में एक बॉक्स हम बनाते हैं। अब इसमें पहला शिक्षण बिंदु जो लिखेंगे हम वो क्या है, तत्व है। तो पहला शिक्षण बिंदु लिखेंगे तत्व। ठीक, उसमें विकासात्मक प्रश्न करेंगे कि तत्व क्या है। छात्र छात्रा कथन में समस्यात्मक लिख देंगे और स्पष्टीकरण देंगे कि पदार्थ का वह मूल रूप जिसे किसी भी क्रिया द्वारा अन्य सरल पदार्थों में विभाजित नहीं किया जाता है, तत्व है। अब इसमें कुछ पॉइंट लिखेंगे। पहला पॉइंट, तत्व में केवल एक ही प्रकार के परमाणु होते हैं, जैसे लोहा, सोना, तांबा, चांदी इत्यादि। दूसरा पॉइंट है, एक ही तत्व के दो या दो से अधिक परमाणु मिलकर उसी तत्व का अणु बनाते हैं, जैसे हाइड्रोजन H2। ठीक, उसके बाद तीसरा पॉइंट लिखेंगे, किसी भी तत्व में उपस्थित समस्त अणु या परमाणु समान गुणधर्म के होते हैं। फिर चौथा पॉइंट है, कुछ तत्व ऐसे भी हैं जिनका एक अणु उनमें उनके ही एक परमाणु से बना होता है, जैसे हीलियम, He और नियान, ठीक, आदि। ये सारी चीज़ें लिखने के बाद हम आगे बढ़ेंगे अपने श्यामपट्ट कार्य पर। ये साथ में आप लिखते चलेंगे, छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे। छात्र छात्र कथन वाले बॉक्स में ठीक स्पष्टीकरण के सामने आप ये चीज़ें लिखेंगे। यहाँ पे हम श्यामपट्ट कार्य में आप देख सकते हैं, यहाँ पे चित्र बना हुआ है, आप भी बना लेंगे। लोहे की छड़ है, सोने की बिस्किट है और तांबे का तार है। ठीक, अब इसके बाद आगे बढ़ेंगे हम अपने बोधात्मक प्रश्न पर। बोधात्मक प्रश्न है जो पहला, वह है एक ही प्रकार के परमाणु मिलकर क्या बनाते हैं, तो उत्तर हो जाएगा तत्व। फिर दूसरा प्रश्न करेंगे कि लोहा ऑक्सीजन क्या होता है, तो ये भी हो जाएगा तत्व। ठीक, बोधात्मक प्रश्न हो गया। अब हम यौगिक पे आते हैं। क्या है यौगिक? हमारा दूसरा शिक्षण बिंदु है। यौगिक अपना दूसरा शिक्षण बिंदु हम लिखेंगे और क्या करेंगे इसमें हम विकासात्मक प्रश्न करेंगे। विकासात्मक प्रश्न है यौगिक क्या होते हैं। छात्र यहाँ पे मौन हो गए, आपने लिख दिया समस्यात्मक। अब स्पष्टीकरण की ओर आप आगे बढ़ेंगे। स्पष्टीकरण देने से पहले प्लीज़ अगर अभी तक आपने Abhyuday Classes UP को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ एक बार से चैनल को सब्सक्राइब, और वीडियो आपको पसंद आई हो या हेल्पफुल लगी हो, लग रही हो, थोड़ी बहुत भी आपको हेल्प करे तो प्लीज़ लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। ठीक है, स्पष्टीकरण में लिखते हैं, यौगिक दो या दो से अधिक तत्वों के निश्चित अनुपात में मिलाने से बना होता है, जैसे हाइड्रोजन तत्व के दो परमाणु ऑक्सीजन के एक परमाणु से मिलकर जल, ब्रैकेट में लिख लेंगे यौगिक का एक अणु बनता है। उदाहरण नमक का लिखेंगे NaCl, चीनी कार्बन डाइऑक्साइड का भी लिख लेंगे CO2। ठीक, इसके बाद आगे बढ़ेंगे इसमें और लिखेंगे कि यौगिकों के गुण उसके अवयवी तत्वों के से भिन्न होते हैं, जैसे हाइड्रोजन जलता है, ऑक्सीजन जलने में सहायता करता है, जबकि उनका यौगिक जल H2O जो है आग बुझाता है। ठीक, ये चीज़ें तो हो गई हमारी स्पष्टीकरण। आगे बढ़ेंगे अब हम श्यामपट्ट कार्य पर। हमारे श्यामपट्ट कार्य वाले बॉक्स में आप देख सकते हैं यहाँ पे यौगिक जो है डायग्राम बना हुआ है, पानी का H2O, नमक NaCl, चीनी है, ठीक, C twelve H ten twenty two O eleven और उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड है CO2। तो ये सारी चीज़ें भी आप बना लेंगे। एक बार स्क्रीनशॉट लीजिएगा, फिर साथ में हम देखेंगे बोधात्मक प्रश्न हमारा। एक बार स्क्रीनशॉट लीजिएगा, फिर चलते हैं बोधात्मक प्रश्न पर। ओके, हो गया। अब हम देखते हैं बोधात्मक प्रश्न में पहला क्वेश्चन लिखेंगे, CO2 एक तत्व है या यौगिक? तो छात्र छात्रा कथन में क्या लिखेंगे, यौगिक, क्योंकि CO2 जो है वो यौगिक है। ठीक, हाँ एक चीज़ और, बोधात्मक प्रश्न का अगला क्वेश्चन देखने से पहले आपको बता दें कि जो अगला टॉपिक होगा हमारा लेसन प्लान का वो होगा घर्षण बल पर। तो प्लीज़ आपको अगर किसी भी टॉपिक की आवश्यकता होती है चैनल से जुड़ना नहीं भूले, चैनल से जुड़े रहें। दूसरा है हमारा इसमें प्रश्न, पानी किससे बनता है, H और O से। ओके, इसके बाद आगे बढ़ेंगे पुनरावृत्ति के प्रश्न पर। हम हमारे पुनरावृत्ति के प्रश्न में पहला क्वेश्चन है, जल को यौगिक क्यों कहते हैं? दूसरा, चार यौगिकों के उदाहरण बताइए। और तीसरा प्रश्न है, तत्व की परिभाषा बताइए। ये हो गया हमारा पुनरावृत्ति के प्रश्न। इसके बाद लिखेंगे हम गृह कार्य और उसके साथ हमारा पाठ्य योजना हो जाएगा समाप्त। गृह कार्य में क्या लिखेंगे कि सभी छात्र घर से तत्व एवं उसके यौगिक के बारे में लिखकर लाएंगे। और इसी के साथ होता हमारा यहीं पे पाठ्य योजना समाप्त। सो गाइज, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में जिसका टॉपिक है घर्षण बल, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया। तो प्लीज़ जाते वक्त Abhyuday Classes UP को सब्सक्राइब जरूर करते जाइएगा और वीडियो आपको पसंद आई हो, हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर भी ज़रूर करते जाइएगा। Okay, thank you.